Hi friends, welcome to our channel Treasure of Physics. Friends, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम स्टार्ट कर रहे हैं एक न्यू टॉपिक जो कि वेव ऑप्टिक्स से है, diffraction. बेसिकली यहाँ अभी तो हम स्पेशली लाइट का जो diffraction है उसके बारे में हम स्टडी करेंगे, diffraction of light. But actually अगर आप ऑब्जर्व करें तो diffraction हमारी डेली लाइफ में साउंड वेव्स का भी होता है। लाइट वेव का भी diffraction होता है, साउंड वेव का भी diffraction होता है। बट अगर देखा जाए तो डेली लाइफ में साउंड वेव का जो diffraction है वो काफ़ी ज़्यादा होता है, जबकि लाइट वेव का जो diffraction है वो बहुत ज़्यादा नहीं होता, कम होता है। तो चलो समझते हैं सबसे पहले that actually what is the meaning of diffraction. सबसे पहले diffraction को ये समझना है कि होता क्या है diffraction. देखिए क्या होता है कि जब भी लाइट वेव्स होती हैं, वो लाइट वेव जब भी किसी slit से पास आउट होती हैं या फिर लाइट वेव्स के पाथ में लाइट बीम जो होता है, लाइट बीम के पाथ में कोई ऑब्स्टेकल आ जाता है या फिर वो लाइट बीम किसी slit से पास आउट होता है। देखो slit का मीनिंग I think आप सबको समझ में आ रहा होगा कि slit का मीनिंग क्या है। जैसे मैं एक slit यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ, ठीक है, ये मान लीजिए एक slit है यहाँ पे। तो slit का मतलब है जस्ट लाइक ये एक वॉल है, है ना, ये एक दीवार है यहाँ पे, और इस दीवार में एक slit यहाँ पे मैंने बना रखी है, ये slit है, ये जो वॉल है इस वॉल में एक slit हमने यहाँ पे कंसिडर की है, ठीक है। <clears throat> तो ये slit है, इस slit की साइज आप सबको नज़र आ रही है, ये slit है यहाँ पे, <clears throat> ठीक है। तो slit का सिंपल सा मीनिंग है एक मतलब जो होल होता है, जैसे आप देखते हैं अपने अपने कच्चे जो घर होते हैं, उन कच्चे घरों में भी आपने देखा होगा, कच्चे घरों में जो दीवारें होती हैं, दीवारों में लास्ट में टॉप साइड पे जाके कुछ छोटे-छोटे होल हम छोड़ देते हैं, जिनसे हम मतलब हवा भी आ जा सके या फिर लाइट वगैरह भी उससे एंटर होती है। तो ये एक slit हमने यहाँ कंसिडर किया है। तो एक्चुअली क्या होता है कि जब भी लाइट बीम, जब भी लाइट बीम किसी slit से पास आउट होता है तो वो जो लाइट बीम है वो लाइट बीम उस slit के किनारों से, slit के किनारों से बैंड हो जाता है, लाइट बैंड हो जाती है slit के किनारों से। ये जो बैंड होने की जो प्रॉपर्टी है, फिनोमिना है, एक्चुअली इसे ही हम diffraction बोल रहे हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए इधर ये बहुत सारी सनलाइट है, ये सनलाइट है, ये सनलाइट से जो बीम है वो आ रहा है, तो ये बीम आपका यहाँ पे ट्रेवल कर रहा है, ठीक है। अब ये जो सनलाइट से जो बीम आ रहा है, मीन्स ये एक प्लेन वेव फ्रंट है, और ये प्लेन वेव फ्रंट आपका इंसिडेंट हुआ है इस slit पे। अब ये slit के थ्रू जब लाइट आगे निकलती है तो ये देखा जाता है कि slit के जो किनारे हैं, इन किनारों से लाइट वेव्स जो है, ये लाइट रेज हैं, ये बैंड हो जाती हैं। जैसे यहाँ से ये लाइट वेव बैंड होती है और ये बैंड होके इस साइड चली गई, ठीक है, इस तरह से बैंड होके इस साइड चली गई, ठीक है। और ये जो slit के किनारे हैं इनसे बैंड होके लाइट वेव का कुछ जो हिस्सा है, फ्रैक्शन पार्ट है, वो इधर बैंड होके इस साइड भी चला जाता है, इस तरह से ऐसे इधर भी बैंड होता है। और कुछ हिस्सा ऐसा भी है, कुछ फ्रैक्शन पार्ट ऐसा भी है जो विदाउट diffraction के सीधा भी चला जाता है, ठीक है। तो इस तरह से एक्चुअली हो क्या रहा है कि जैसे एक प्लेन वेव फ्रंट था, प्लेन वेव फ्रंट मतलब लाइट बीम था, यानी जितनी भी लाइट रेज हैं वो सब एक दूसरे के पैरेलली ट्रेवल कर रही थी। तो ये जो लाइट बीम है, ये लाइट बीम जैसे ही इस slit से पास आउट होता है तो slit के जो किनारे हैं, जो एजेज हैं स्लिट्स की, इन slit के किनारों से ये लाइट बैंड हो जाती है। लाइट हम कह सकते हैं कि जो शैडो रीजन है उस शैडो रीजन में ये लाइट एंटर हो जाती है। तो ये जो बैंड हुआ है ना, यहाँ पे जो लाइट वेव्स हैं, ये लाइट वेव्स इस slit के किनारों से बैंड हो गई, ठीक है। तो ये जो बेंडिंग एंगल है ये अपना diffraction एंगल होता है। ये जो बेंडिंग फिनोमेना है लाइट का, इसी को हम diffraction कह रहे हैं। ये ऑब्स्टेकल में भी हो सकता। इसी तरह से आप देखते हैं जैसे टॉर्च होती है, तो टॉर्च के अंदर भी slit होती है, ठीक है। जैसे मान लीजिए टॉर्च है, ठीक है, तो टॉर्च में ये slit बनी हुई है। अब यहाँ जैसे बल्ब लगा हुआ है टॉर्च के अंदर, तो इस बल्ब से जो लाइट रेज बाहर निकलती है तो हम देखते हैं कि टॉर्च का जो लाइट बीम हमें नजर आता है, जैसे आपने कई बार देखा होगा डार्क नाइट होती है, डार्क नाइट में एक जो टॉर्च होती है, टॉर्च के लाइट बीम को अगर देखा जाता है डार्क नाइट में, या फिर लेज़र लाइट वगैरह जो होती है, जो प्रोजेक्टर की लाइट होती है, तो प्रोजेक्टर की लाइट का बीम भी बहुत अच्छे से नज़र आता है। इसी तरह से मोबाइल होता है अपना, मोबाइल में कैमरे के साथ में जो फ्लैश लाइट होती है, उस फ्लैश लाइट का जो लाइट बीम है वो भी बिल्कुल डार्कनेस में अच्छे से नज़र आता है। तो <clears throat> ये जैसे टॉर्च है, तो इस टॉर्च से जो लाइट रेज आउट होती हैं तो उनका जो बीम निकलता है, हमें देखने में आता है कि वो बीम कुछ इस तरह से ट्रेवल करता है। इस तरह से वो जो बीम होता है वो बीम कुछ इस तरह से ट्रेवल करता हुआ हमें नज़र आता है। इस तरह से वो लाइट बीम ट्रेवल करता है, ठीक है। कहने का मतलब ये जो टॉर्च है, इस टॉर्च से जैसे जैसे हम फर्दर आगे चले जाते हैं तो वो बीम जो है वो थोड़ा सा ऐसे एक्सपेंड होता हुआ हमें दिखाई देता है। तो इसका मीनिंग क्या हुआ? इसका मीनिंग ये हुआ कि जो ये टॉर्च थी, इस टॉर्च के अंदर जो slit बनी हुई थी, जो होल था इस टॉर्च का, जहाँ से लाइट रेज बाहर निकली हैं, तो ये टॉर्च के जो किनारे थे, इन किनारों से लाइट रेज हल्की सी क्या हुई है, बेंड हो गई। तो बिल्कुल इसे ही हम क्या बोल रहे हैं, diffraction बोल रहे हैं। प्रोजेक्टर जो होता है ना, प्रोजेक्टर के अंदर ये diffraction बहुत ज़्यादा हमें देखने को मिलता है।
क्योंकि प्रोजेक्टर में जो slit की साइज़ होती है, आई मीन्स जो लेंस है, लेंस का जो साइज़ होता है वो कम होता है। और मोबाइल की जो फ्लैश लाइट होती है दोस्तों, मोबाइल की फ्लैश लाइट में तो diffraction बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलता है आपको। आपने देखा होगा, जैसे मान लीजिए रूम है, रूम में डार्कनेस है, अब आपने उसमें जैसे ही मोबाइल की फ्लैश लाइट को ऑन किया ना तो पूरे रूम में रोशनी हो जाती है, क्योंकि मतलब मोबाइल की जो slit है, यानी जो होल है, जिस होल से, जिस slit से लाइट बाहर निकल रही है उसकी साइज़ बहुत छोटी है, और उसकी साइज़ छोटी है तो वहाँ पे देखने में आता है कि diffraction बहुत ज़्यादा होती है। मीन्स मैं यहाँ पे चलो आपको अब ये समझाना चाह रहा हूँ कि भाई diffraction ज़्यादा कब होता है, जो diffraction है वो बहुत ज़्यादा कब होती है, मतलब लाइट जो वेव्स हैं, लाइट रेज हैं, वो लाइट रेज बहुत ज़्यादा बेंड कब होती हैं, ठीक है। फिर हम थोड़ा सा साउंड वेव के diffraction के साथ कंपेयर भी करेंगे लाइट वेव के diffraction को। तो देखो diffraction बहुत अच्छे से हो, diffraction maximum लेवल पे हो, इसके लिए एक नेसेसरी कंडीशन है। वो कंडीशन अगर फुलफिल होती है तो ये समझ जाओ कि diffraction बहुत ज़्यादा होगा, यानी जो लाइट वेव्स हैं वो बहुत ज़्यादा बेंड होंगी slit के किनारों से या फिर ऑब्स्टेकल के किनारों से, और अदरवाइज diffraction बहुत ही कम होगा। और वो कंडीशन क्या है, एसेंशियल कंडीशन फॉर diffraction. तो भाई वो कंडीशन है that size of, size of slit, slit की जो साइज है दोस्तों, तो slit की जो साइज है उसको चलो मैं यहाँ पे कंसिडर करता हूँ स्मॉल ए। स्मॉल ए का मीनिंग है size of slit. So the size of slit must be approximately equals to, size of slit must be approximately equals to the wavelength, must be approximately equals to the wavelength of light wave, ठीक है। यानी कि जो slit का साइज है, अगर slit का साइज, अगर slit की साइज लाइट की वेवलेंथ के अप्रोक्सीमेटली इक्वल होती है तो इस कंडीशन में दोस्तों लाइट का diffraction बहुत ज़्यादा होगा, काफ़ी अच्छे से diffraction आपको देखने को मिलेगा, अदरवाइज diffraction कम होगा। अब देखो लाइट वेव की हम बात कर रहे हैं तो लाइट वेव जो होती है भाई, लाइट वेव की वेवलेंथ क्या होती है अपनी डेली लाइफ में, जो लाइट वेव है, जो विजिबल लाइट है हमारे लिए, उस विजिबल लाइट का जो वेवलेंथ है वो अप्रोक्स अप्रोक्स आपका 3500 एंगस्ट्रम से लेके और 7000 एंगस्ट्रम तक लाइट का वेवलेंथ होता है। तो आप देख रहे हैं लाइट की जो वेवलेंथ है वो भाई एंगस्ट्रम के ऑर्डर में है। तो इसलिए जो slit की साइज है वो slit की साइज भी अगर बहुत कम होगी, कंडीशन है ना ये कि diffraction ज़्यादा कब होता है, diffraction बहुत अच्छे से ऑब्जर्वेबल कब होता है, तो उसका कंडीशन है that size of slit must be approximately equals to wavelength of light wave. तो अगर slit की साइज लाइट की वेवलेंथ के काफ़ी काफ़ी इक्वल है, अप्रोक्स अप्रोक्स इक्वल है, तो आप समझ जाएं कि diffraction बहुत ज़्यादा होगा। अब लाइट की जो वेवलेंथ है वो एंगस्ट्रम के ऑर्डर में होती है, तो इसका मतलब जो slit की साइज है वो slit की साइज जैसे एम एम के ऑर्डर में हो, एम एम मान लो या एम एम से भी कम मान लो, अगर slit इतनी छोटी है कि उसकी साइज एम एम है, वन एम एम, वन एम एम तो अच्छे से समझ में आता है आपको, तो वन एम एम या फिर टू एम एम या थ्री एम एम, है ना, मीन्स हाफ सेंटीमीटर या फिर less than two one M M, जितनी साइज कम होगी स्लिट का, स्लिट का साइज जितना कम होगा, आई मीन्स जो स्लिट की साइज है वो, आ, इस लाइट की वेवलेंथ के अप्रोक्स अप्रोक्स इक्वल अगर होता है तो आप ये समझ जाएँ कि diffraction बहुत ज़्यादा होगा। इसीलिए तो होता है कैमरे में जो फ्लैश लाइट होती है, मोबाइल होता है अपना, मोबाइल का जो कैमरा होता है, कैमरे के साथ जो फ्लैश लाइट होती है मोबाइल में, तो मोबाइल की जो फ्लैश लाइट होती है उस फ्लैश लाइट में भाई diffraction बहुत ज़्यादा क्यों होता है? उसमें हम देखते हैं कि जो लाइट है वो अप्रोक्स अप्रोक्स 80 टू 85 डिग्री पे बेंड हो जाती है। भाई जो मोबाइल की फ्लैश लाइट है, ठीक है, जैसे ये मोबाइल की फ्लैश लाइट है, तो मोबाइल के अंदर जो ये स्लिट होती है, ये स्लिट तो बहुत छोटी होती है और ये काफ़ी छोटी स्लिट है, इसी की वजह से क्या होता है, हम देखते हैं कि लाइट है वो एकदम से ऐसे बैंड हो जाती है, इतनी इतनी ज़्यादा बैंड हो जाती है, और ये लाइट जो होती है वो पूरे रूम के अंदर रोशनी कर देती है। मोबाइल की जो फ्लैश लाइट होती है उसे कंप्लीट रूम में एक साथ रोशनी हो जाती है, है ना। तो आप देख रहे हैं कि वो जो मोबाइल की फ्लैश लाइट से जो ये लाइट रेज आउट हुई, ये मोबाइल के अंदर जो फ्लैश लाइट में जो ये स्लिट बनी हुई थी, जो होल बना हुआ था जहाँ से ये लाइट रेज आउट हो रही हैं, तो वहाँ पे आपने देखा कि बहुत ज़्यादा बेंड हो गई, 80 टू 85 डिग्री बेंड हो जाती हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पे ये जो कंडीशन है ये फुलफिल होती है, यानी वहाँ पे जो स्लिट की साइज़ है वो लाइट की वेवलेंथ के अप्रॉक्स इक्वल है, उस ऑर्डर में जा रही है वो। अपन अपनी डेली लाइफ की अगर बात करें तो डेली लाइफ में जैसे आप देखते हैं अपने गेट का साइज़ है, अपने विंडो की साइज़ है, तो विंडो साइज़ है, गेट साइज़ है, ये सब, अ, ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट मीटर के ऑर्डर में होते हैं। जैसे गेट का विड्थ है वो 1 मीटर हो गया, विंडो का, अ, विड्थ है वो 1 मीटर या 1.5 मीटर ऐसा कुछ है। तो हम देखते हैं कि हमारे रूम वगैरह में विंडो से लाइट अंदर आती है या गेट से कहीं से लाइट अंदर आ रही है, तो हम देख रहे हैं विंडो से जो लाइट रेज अंदर आती है रूम के अंदर, तो वहाँ पे हम देखते हैं कि विंडो के जो कॉर्नर्स होते हैं, विंडो के कॉर्नर से लाइट रेज बहुत ज़्यादा बेंड नहीं होती हैं। क्यों नहीं हो रही है वहाँ पे बहुत ज़्यादा बेंड, यानी कि वहाँ पे diffraction काफ़ी ज़्यादा क्यों नहीं हो रहा है भाई? क्योंकि वहाँ पे जो स्लिट की साइज है, स्लिट की साइज मतलब जो विंडो है वो वहाँ पे स्लिट है, तो विंडो की जो साइज है वो वहाँ पे लाइट की वेवलेंथ के अप्रोक्सीमेटली इक्वल कहाँ पर भाई, लाइट की वेवलेंथ तो एंगस्ट्रम में है और विंडो का जो विड्थ है वो तो मीटर में है, तो ये तो कंडीशन वहाँ फुलफिल ही नहीं हो रही है, इसलिए वहाँ diffraction बहुत ज़्यादा देखने को, यानी वहाँ पे लाइट बैंड होती है तो बहुत कम, 1 डिग्री 2 डिग्री काफ़ी कम होती है। तो हम कह सकते हैं कि हमारी डेली लाइफ में मोस्टली जो स्लिट्स या ऑब्स्टेकल्स होते हैं उनकी जो साइज़ है वो almost in order of metre, यानी मीटर के ऑर्डर में होती है, जबकि लाइट की वेवलेंथ हम एंगस्ट्रम के ऑर्डर में, तो ये कंडीशन फुलफिल नहीं होती, इसलिए डेली लाइफ में लाइट का जो diffraction है वो बहुत ज़्यादा देखने को नहीं मिलता। कहाँ हमें ज़्यादा देखने को मिलता है? मोबाइल की फ्लैश लाइट में। प्रोजेक्टर की लाइट देख लीजिए आप, प्रोजेक्टर, प्रोजेक्टर में लेंस बहुत छोटा होता है, तो लेंस छोटा है तो वहाँ से जो लाइट रेज बाहर निकलती है वो काफ़ी ज़्यादा डिफ्रैक्ट होती हैं, काफ़ी ज़्यादा बेंड हो जाती हैं। और हम देखते हैं कि सामने जो स्क्रीन होती है प्रोजेक्टर पे, प्रोजेक्टर की जो स्क्रीन है वो बड़ी स्क्रीन होती है, उस पूरी स्क्रीन को वो क्या कर देता है, आ, उस पर लाइट को स्प्रेड करवा देता है। तो प्रोजेक्टर में भी, आ, diffraction काफ़ी ज़्यादा होता है, मोबाइल की फ्लैश लाइट में ज़्यादा होता है।
बल्कि टॉर्च में अगर देखेंगे तो टॉर्च में diffraction होता है लेकिन कंपेरेटिवली कम होता है मोबाइल की फ्लैश लाइट और प्रोजेक्टर के कंपैरिजन में। तो ये सब हम देख पा रहे हैं कि ये diffraction है कि मतलब लाइट बीम जो है वो लाइट बीम है वो जब भी किसी slit से पास आउट होता है तो slit के किनारों से लाइट रेज बैंड हो जाती हैं और बैंड होकर शैडो रीजन में एंटर हो जाती हैं। इसको हम सिंपली diffraction करें। अब देखिए जो साउंड वेव है, साउंड वेव्स का भी diffraction होता है, यानी साउंड वेव्स भी जब विंडो से पास आउट होती हैं, गेट से पास आउट होती हैं, स्लिट्स वगैरह से पास आउट होती हैं, तो ये भी, ये भी slit के किनारों से, आ, बैंड होती हैं। अब हम डेली लाइफ में देखते हैं कि जो साउंड है ना, साउंड का diffraction अपने डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा होता है। अब क्यों होता है साउंड का diffraction ज़्यादा और लाइट का diffraction ज़्यादा नहीं होता? इसका रीज़न देखो यही है, क्योंकि साउंड जो होता है, साउंड वेव जो होती है, साउंड वेव, ठीक है ना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसको आप ध्यान से समझें। साउंड वेव जो होती हैं भाई, साउंड वेव्स की जो वेवलेंथ है वो मीटर के ऑर्डर में होती है, ठीक है ना। जो साउंड वेव है, साउंड वेव्स की जो वेवलेंथ है वो मीटर के ऑर्डर में होती है, यानी जो साउंड वेव्स होती हैं उनकी वेवलेंथ अप्रॉक्स मीटर में, यानी 1 मीटर, 2 मीटर, 3 मीटर ऐसे करके होती है। तो साउंड वेव्स की जो वेवलेंथ है वो मीटर के ऑर्डर में होती है, और अपनी डेली लाइफ में जो विंडो है, गेट है, इनकी जो साइज है वो भी, आ, मीटर के ही ऑर्डर में होती है। तो साउंड वेव्स के लिए तो कंडीशन फुलफिल हो गई diffraction वाली, कौन सी, कि भाई जो स्लिट्स की जो साइज है वो वेवलेंथ के अप्रोक्सीमेटली इक्वल होनी चाहिए। तो साउंड वेव के केस में तो ये फुलफिल हो रहा है केस। इसीलिए हम देखते हैं कि जैसे मैं किसी रूम में हूँ, मैंने किसी रूम से आवाज़ लगाई, अब वो जो आवाज़ है वो मान लीजिए रूम है, रूम के साथ में गैलरी अटैच है, तो वो हम देखते हैं अगर रूम से हम आवाज़ लगाते हैं तो वो जो साउंड है वो साउंड 90 डिग्री के एंगल पे भी सुना जा सकता है काफ़ी दूरी तक। तो इसका मतलब है कि वो जो साउंड वेव्स हैं वो जैसे ही गेट से बाहर निकलती हैं तो गेट के जो किनारे हैं, गेट के किनारों से वो साउंड वेव्स 90 डिग्री पे भी डिफ्रैक्ट हुई हैं। सिंगल slit से जो होने वाला diffraction है उसको हम समझने वाले हैं, जिसको हम फ्रॉनहोफर diffraction भी कहते हैं। फ्रॉनहोफर ने इसको ऑब्जर्व किया था, diffraction through a single slit. तो diffraction का जो पैटर्न बनता है वो किस तरह का पैटर्न बनता है, diffraction में diffraction का जो फ्रिंज पैटर्न बनता है उसमें सेंट्रल मैक्सिमा क्या होती है, secondary मैक्सिमाई क्या होती हैं, मिनिमाज क्या होती हैं, सो मैक्सिमा minima ये सब हम समझेंगे। मैक्सिमा किस कंडीशन में फॉर्म होती है, minima किस कंडीशन में फॉर्म होती है, ठीक है ना, ये सभी पैटर्न हमें समझने। सो बेसिकली हम यहाँ अब स्टडी करने वाले हैं diffraction through a single slit. तो देखिए एक सिंगल slit से जो diffraction है अगर उसको हम समझते हैं तो भाई सिंगल slit का जो diffraction है उसको आप समझना चाह रहे हो तो जैसे हम हमें ने ये एक सिंगल slit यहाँ पे कंसिडर किया, सामने हमें एक स्क्रीन कंसिडर करना है, ये मान लीजिए स्क्रीन है, ठीक है। अब यहाँ पे ये जो सिंगल slit है भाई, इस सिंगल slit पे हमने एक प्लेन वेव फ्रंट इंसिडेंट हो रहा है, ऐसा हम एज्यूम करते हैं कि एक प्लेन वेव फ्रंट है और वो प्लेन वेव फ्रंट इस सिंगल slit पे इंसिडेंट हुआ है। <clears throat> ये प्लेन वेव फ्रंट, अब यहाँ जो slit का साइज है, slit का जो साइज है वो slit का साइज मैंने यहाँ कंसिडर किया है स्मॉल ए। स्मॉल ए जो है वो यहाँ पे slit का साइज है। तो एक प्लेन वेव फ्रंट है और ये प्लेन वेव फ्रंट आपका इंसिडेंट हुआ है यहाँ पे, प्लेन वेव फ्रंट ये आपका इस slit पे इंसिडेंट हुआ है। तो जैसे ही ये slit से पास आउट होगा तो diffraction होगा, यानी कि जो slit के किनारे हैं उन किनारों से लाइट बैंड होती है। मान लीजिए बैंड होके और इस साइड ऐसे करके लाइट रेज बैंड होके आगे जा रही है। लेकिन या हम यूँ कह सकते हैं कि ये जो प्लेन वेव फ्रंट इंसिडेंट हुआ है, प्लेन वेव फ्रंट ही सेकेंडरी वेवलेट्स में कन्वर्ट होता है। मतलब ये प्लेन वेव फ्रंट था और ये slit से जैसे ही पास आउट होता है तो ये जो लाइट रे है, इस लाइट रे का कुछ फ्रैक्शन पार्ट है वो diffraction होके इस साइड जा रहा है और कुछ फ्रैक्शन पार्ट विदाउट diffraction के सीधा भी चला जाता है। जैसे मान लीजिए <clears throat> ये जो लाइट है इसका एक वेव फ्रंट, मतलब ये एक जो सिंगल वेव फ्रंट है काफ़ी सारे सेकेंडरी वेवलेट्स में कन्वर्ट हो जाएगा। तो एक इसका कुछ फ्रैक्शन पार्ट होगा जो विदाउट diffraction के सीधा जाएगा और कुछ फ्रैक्शन पार्ट इसका होगा जो ऐसे का ऐसा डिफ्रैक्ट हो जाएगा, तो उसको हम बोलेंगे सेकेंडरी वेवलेट। ये अपना एक सेकेंडरी वेवलेट क्रिएट हो गया है। तो ये सिंगल <clears throat> slit से जो diffraction है उसको हम समझ रहे हैं भाई। अब यहाँ पे सामने यहाँ पे जैसे एक कॉन्वेक्स लेंस रखा होता है, तो ये कॉन्वेक्स लेंस क्या करता है, ये कॉन्वेक्स लेंस फर्दर आगे जो अपनी स्क्रीन है इस स्क्रीन पे diffraction पैटर्न को फॉर्म करवाता है। ये स्क्रीन है। तो अब ये जो वेव फ्रंट है अपना इंसिडेंट प्लेन वेव फ्रंट था, इस वेव फ्रंट में से जो सेकेंडरी वेवलेट, ऐसा सेकेंडरी वेवलेट जो विदाउट diffraction के सीधा निकल गया, यानी कि जो तीन मैंने ग्रीन लाइट रेज शो कर रखी हैं बिना diffraction के स्ट्रेट आ जाती हैं, तो भाई इनका तो diffraction नहीं हुआ। तो ये जो तीनों लाइट रेज हैं, ये तीनों लाइट रेज को ये कॉन्वेक्स लेंस क्या करता है, एक पर्टिकुलर पॉइंट पे कन्वर्ज करता है। तो ये तीनों लाइट रेज जो हैं, जो बिना diffraction के सीधी निकल के आ गई, ये तीनों लाइट रेज फाइनली यहाँ पे सुपर इम्पोज्ड होनी है और सुपर इम्पोज्ड होके फाइनली ये लाइट रेज यहाँ पे एक फ्रिंज क्रिएट करती हैं सर्कुलर फॉर्म में, जिसको हम बोलते हैं सेंट्रल मैक्सिमा। इसको हम बोलेंगे भाई सेंट्रल मैक्सिमा। ठीक है, मैक्सिमा क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि इसकी ब्राइटनेस हाई होती है। अब कहने का मतलब ये है कि जो diffraction पैटर्न है, अपन यहाँ diffraction through a single slit यानी कि फ्रॉनहोफर diffraction की स्टडी कर रहे हैं, तो इसमें, इसमें सामने स्क्रीन पे जो फ्रिंज पैटर्न नजर आता है वो किस तरह का फ्रिंज पैटर्न नजर आता है उसको चलो अलग से मैं बता देता हूँ। सामने स्क्रीन पे देखिए, जो सेंटर पॉइंट है वहाँ पे मैक्सिमा आपको नजर आएगी, तो ये सेंट्रल मैक्सिमा है, ठीक है। फिर इसके चारों तरफ, इसके सराउंडिंग में बिल्कुल एक डार्क सर्किल अपने को नजर आता है। फिर अगेन इसके चारों तरफ अपने को एक ब्राइट फ्रिंज, ये ब्राइट फ्रिंज है ये वाली, ये ब्राइट फ्रिंज फिर दोबारा एक सर्कुलर ऐसे रिंग के फॉर्म में हमें एक ब्राइट फ्रिंज नजर आती है। ऐसा फ्रिंज पैटर्न वहाँ सामने स्क्रीन पे बनता है दोस्तों। सबसे बीच में सेंट्रल मैक्सिमा क्रिएट हो रही है, ठीक है। ये है, ये आपका सेंटर जो है, सेंटर में क्या बन रही है, ये मैक्सिमा, जिसको हम सेंट्रल मैक्सिमा कहते हैं। इस सेंट्रल मैक्सिमा के चारों तरफ, सेंट्रल मैक्सिमा के चारों तरफ एक डार्क कलर का रिंग बनता है जिसको हम फर्स्ट minima कहते हैं, ये फर्स्ट minima. फिर उसके बाद में secondary maxima है, देन अगेन वही आपका secondary maxima फिर आगे क्रिएट होता है। इस तरह का फ्रिंज पैटर्न जो है वो सामने स्क्रीन पे नज़र आता है, ठीक है। जैसे ये है सेंट्रल मैक्सिमा, अब ये जो है इसको हम बोलते हैं first secondary, first secondary maxima. इसके बाद ये जो है इसको हम बोलते हैं भाई सेकंड secondary maxima, ठीक है। जबकि ये जो आपका फ्रिंज पैटर्न बन रहा था इसको, ये जो आपका बन रहा है जो सेंट्रल मैक्सिमा के चारों तरफ है कि, अ, ब्लैक रिंग है, इसको हम बोलते हैं भाई फर्स्ट minima. यानी कहने का मतलब हम कह सकते हैं कि जो सेंट्रल मैक्सिमा है, सेंट्रल मैक्सिमा के चारों तरफ फर्स्ट minima रहती है, और फिर उसके बाद जैसे ये है तो इसको हम बोलेंगे सेकंड minima. इस तरह का फ्रिंज पैटर्न diffraction पैटर्न से बनता हुआ नजर आता है सामने स्क्रीन पे। तो आप ध्यान रखें कि इस diffraction का जो पैटर्न होता है, diffraction के पैटर्न में सेंट्रल फ्रिंज होती है वो हमेशा मैक्सिमा ही रहती है, वो हमेशा ब्राइट फ्रिंज होती है, ये फिक्स है। क्यों होती है ब्राइट फ्रिंज, इसको आप समझ लीजिए यहाँ से कि जैसे प्लेन वेव फ्रंट इंसिडेंट हुआ और ये अपनी slit है, तो इस slit से जो वेव फ्रंट विदाउट diffraction के सीधा प्रोपोगेट हो गया भाई, तो ये जो तीनों लाइट रेज हैं जो ग्रीन कलर में हैं, इनके बीच का पाथ डिफरेंस तो जीरो है भाई, तो जीरो पाथ डिफरेंस है, तो ये सभी की सभी light rays finally super imposed होती हैं फाइनली, और सभी का पाथ डिफरेंस जीरो रहता है। तो देखो जीरो पाथ डिफरेंस पे अगर ये लाइट रेज सभी सुपर इम्पोज्ड होती हैं तो वो मतलब जो इंटरफेरेंस में हमने पढ़ा था कि जीरो पाथ डिफरेंस पे अगर लाइट रेज सुपर इम्पोज्ड होती हैं तो कंस्ट्रक्टिव का केस बनता है। तो ये फाइनली ये तीनों लाइट रेज सुपर इम्पोज्ड हो रही हैं जीरो पाथ डिफरेंस के साथ, तो ये डेफिनेटली सेंट्रल मैक्सिमा क्रिएट करेंगी, मैक्सिमा फ्रिंज क्रिएट करेंगी ये। क्लियर है ये चीज़। लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि जो सेंट्रल मैक्सिमा है उसके चारों तरफ फर्स्ट minima क्रिएट होती है, उसके बाद में जो मैक्सिमा क्रिएट होती है बेटा उसको हम बोलते हैं फर्स्ट secondary maxima. देखिए ध्यान दीजिए, सेंट्रल मैक्सिमा के बाद में जितनी भी मैक्सिमाज हैं उन सब के साथ में ये सेकेंडरी वर्ड तो ऐड होगा ही, इसको ध्यान देना है।
इसके बाद में जैसे अगली जो मैक्सिमा है उसको हम बोलेंगे सेकंड secondary maxima, ऐसे इसके बाद में जो मैक्सिमा आएगी उसको हम बोलेंगे थर्ड secondary maxima. तो ये सेकेंडरी वर्ड ऐड क्यों हो रहा है? ये सेकेंडरी वर्ड इसलिए ऐड हो रहा है क्योंकि जैसे यहाँ पे एक प्लेन वेव फ्रंट इंसिडेंट हुआ था और ये प्लेन वेव फ्रंट जैसे ही स्लिट से पास आउट होता है तो ये एक ही वेव फ्रंट बहुत सारे वेवलेट्स में कन्वर्ट हो जाता है। जैसे ये जो है इसको आप सेकेंडरी वेवलेट बोलेंगे, ठीक है ना, ये क्या है सेकेंडरी वेवलेट। इसी तरह से ये जो अपना slit है, इस slit से diffraction मतलब बैंड होके और बैंड होके लाइट रेज इधर भी जाती हैं, तो इस साइड भी ऐसे एक सेकेंडरी वेवलेट क्रिएट होता है और एक वेवलेट है ऐसा जो मतलब विदाउट diffraction के सीधा निकल रहा है, तो उसकी वजह से फाइनली वहाँ पे diffraction पैटर्न हमें नज़र आता है, ठीक है। तो यहाँ पे अब ये हमें समझना आगे मैथमेटिकली, ये तो इसका थ्योरेटिकल एक्सप्लेनेशन है कि, आ, सिंगल slit के थ्रू जब एक लाइट का diffraction हो रहा है तो हो क्या रहा है, किस तरह से आगे फ्रिंज पैटर्न बनता है, कैसा diffraction पैटर्न नजर आता है, वो अभी है। अब हम मैथमेटिकल बातें करें कि मैक्सिमा कब क्रिएट होती है, minima कब क्रिएट होती है, यानी कि जो secondary मैक्सिमाज हैं वो कब क्रिएट होंगी और जो minima है वो कब क्रिएट होती हैं, उसके लिए क्या मैथमेटिकल सिचुएशन कंप्लीट होनी चाहिए, क्या पाथ डिफरेंस क्रिएट होना चाहिए, उसके बेसिस पे हम समझते हैं कि मैक्सिमा क्रिएट कब होती है और minima कब क्रिएट होती है। देखिए यहाँ पे क्या देखना है diffraction पैटर्न में भाई, कि जो लाइट रेज स्लिट्स के किनारों से निकल के जा रही है ना, देखो यहाँ पे जैसे एक लाइट रे मैं ये कंसिडर करता हूँ फर्स्ट लाइट रे, और ये एक लाइट रे है जिसको मैं सेकंड लाइट रे कंसिडर करता हूँ। तो ये फर्स्ट और सेकंड जो लाइट रेज है ना, ये लाइट रेज कहाँ से भाई चल रही हैं, ये फर्स्ट और सेकंड, ये दोनों लाइट रेज जो हैं, जो ये जो slit है, इस slit के जो किनारे हैं, इस slit के किनारों से बैंड होके लाइट रेज आगे ट्रेवल कर रही है ना। तो यहाँ हमें पाथ डिफरेंस जो देखना है, यहाँ हमें पाथ डिफरेंस देखना है, उन दोनों लाइट रेज के बीच का पाथ डिफरेंस हम देखेंगे जो दोनों लाइट रेज slit के किनारों से बैंड होके आगे ट्रेवल करती हैं। तो वो पाथ डिफरेंस बेटा जी यहाँ पे हमारे लिए इम्पोर्टेंट होगा। उसी पाथ डिफरेंस के बेसिस पे हम डिसाइड कर पाएंगे कि होना क्या है, ठीक है। तो देखिए यहाँ से अपन एक नॉर्मल ड्रॉ करते हैं और ये नॉर्मल सीधा अपना सेकंड लाइट रे पे, ये नॉर्मल है बिल्कुल 90 डिग्री पे है। तो देखिए बेटा ये जो आपका है ये एक्चुअली पाथ डिफरेंस कहाँ और किस तरह से क्रिएट होता है उसको समझना है अभी, ठीक है। <clears throat> देखिए कौन सा है जो पाथ डिफरेंस क्रिएट हुआ है, ये अपना पाथ डिफरेंस है, this is path difference जिसको मैं लिखता हूँ डेल एक्स, ये पाथ डिफरेंस है भाई।
अब ये कौन सा पाथ डिफरेंस है, कौन सी दो लाइट रेज, कौन सी दो लाइट वेव्स के बीच का पाथ डिफरेंस है, इसको याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब जो स्लिट्स है अपनी, इस स्लिट के जो किनारे हैं भाई, स्लिट के किनारों से जो लाइट बैंड होके और फिर आगे ट्रेवल कर रही है, उन दोनों लाइट रेज के बीच का ये पाथ डिफरेंस अच्छे से ध्यान दे लें। और यहाँ पे जो diffraction एंगल है, ये आपका diffraction एंगल है, इसको चलो मैं थीटा लिख देता हूँ। थीटा एंगल पे लाइट रेज डिफ्रैक्ट हुई हैं। तो ये जो दोनों लाइट रेज जो स्लिट के किनारों से ट्रेवल कर रही हैं बेंड होके, फर्स्ट लाइट रे और सेकंड लाइट रे, इन दोनों के बीच का पाथ डिफरेंस है वो डेल एक्स है। फाइनली ये लाइट रेज आगे कॉन्वेक्स लेंस पे इंसिडेंट होती हैं, तो कॉन्वेक्स लेंस इन लाइट रेज को फर्दर क्या करता है भाई, कन्वर्ज करता है। कन्वर्ज करके और यहाँ पे जो फ्रिंज बनेगी या तो वो minima बनेगी या फिर वो मैक्सिमा बनेगी। ये जो यहाँ पे पैटर्न बनेगा, या तो यहाँ पे ये minima फॉर्म होगी या फिर यहाँ पे ये मैक्सिमा फॉर्म होगी। अभी कैसे पता चलेगा कि यहाँ पे minima कब बनती है और मैक्सिमा कब बनती है, उसके लिए आपको कंडीशन अच्छे से लर्न करनी है। देखिए वो कंडीशन ये है कि ये जो पाथ डिफरेंस है ना डेल एक्स, अगर ये पाथ डिफरेंस आपका एन लेमडा के इक्वल होता है, if, if del x is equals to n lambda, जैसे ये पॉइंट पी मैं कंसिडर करता हूं यहाँ पे, if del x is equals to n lambda, भाई अगर ये path difference first light ray और सेकंड लाइट रे के बीच का पाथ डिफरेंस जो है, अगर ये पाथ डिफरेंस बेटा एन लेमडा सेट होता है, if del x equals to n lambda, then, then minima will form, then minima will form, then minima will form on screen. ये अच्छे से आप इसको अच्छे से ध्यान दें भाई इस बात पे कि अगर, अगर इन दोनों लाइट रेज के बीच का path difference n lambda set होता है तो फिर स्क्रीन पे भाई minima फॉर्म होगी। ये थोड़ा सा अच्छे से इसको समझ लें, ये इंटरफेरेंस का बिल्कुल अपोजिट केस है। इंटरफेरेंस में देखो हमने पढ़ा था कि लाइट वेव्स के बीच का पाथ डिफरेंस अगर एन लेमडा होता है तो वो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के अकाउंट में जाता है, जबकि इंटरफेरेंस में हमने ये पढ़ा था कि लाइट वेव्स के बीच का पाथ डिफरेंस अगर two n minus one into lambda by two होता है तो वो डिस्ट्रक्टिव के अकाउंट में निकल जाता है। जबकि यहाँ क्या पढ़ रहे हैं हम, यहाँ पढ़ रहे हैं कि इस slit के दोनों किनारों से जो लाइट रेज डिफ्रैक्ट होकर आगे ट्रेवल कर रही हैं, अगर उन लाइट रेज के बीच का पाथ डिफरेंस एन लेमडा होता है ना, तो फाइनली वे पी पॉइंट पे क्या बनाती हैं, minima क्रिएट करती हैं। अपोजिट हो गया ना, minima का मतलब एक तरह से डार्क फ्रिंज ही हो गई वो। तो भाई यहाँ पाथ डिफरेंस, अब वहाँ इंटरफेरेंस में क्या था, यंग्स डबल slit एक्सपेरिमेंट में क्या था, यंग्स डबल slit एक्सपेरिमेंट में जो लाइट वेव चल रही थी वो तो अलग-अलग slit से ट्रेवल कर रही थी ना, एस वन एस टू से। यहाँ तो एक ही slit है, इसी slit के दोनों किनारों से लाइट आपकी डिफ्रैक्ट होकर निकल रही है।
तो बात में थोड़ा डिफरेंस है, तो ये ध्यान देना आपको कि अगर इन लाइट वेव्स के बीच का पाथ डिफरेंस एन लैम्डा होता तो फिर वो minima बनेगी। जैसे ये दोनों लाइट रेज हैं, फर्स्ट और सेकंड, अगर इन दोनों लाइट रेज के बीच का ये जो पाथ डिफरेंस है, अगर ये N lambda path difference set हो चुका है, एन लैम्डा का मीनिंग यहाँ पे एन का जो वैल्यू है वो आपका वन से स्टार्ट होगा, वन टू थ्री, यानी कि ये पाथ डिफरेंस लैम्डा हो सकता है, टू लैम्डा हो सकता है, थ्री लैम्डा हो सकता है, फोर लैम्डा हो सकता है, फाइव लैम्डा हो सकता है। अगर इन दोनों लाइट रेज के बीच का पाथ डिफरेंस एन लैम्डा होता है तो यहाँ फाइनली पी पॉइंट पे एंथ नंबर की minima बनेगी। इसको आप अच्छे से दिमाग में फिट कर लें। वहीं पे अगर इन दोनों लाइट रेज के बीच का path difference two N minus one into lambda by two होता है तो फिर आप ये ध्यान दें कि वहां पी पॉइंट पे एंथ नंबर की मैक्सिमा क्रिएट होगी। ठीक है, देखो सेंट्रल मैक्सिमा का तो केस अलग है, सेंट्रल मैक्सिमा तो ऑलरेडी हम पढ़ ही चुके हैं। सेंट्रल मैक्सिमा किससे बनी है, क्या हुआ है, वो तो अलग मैटर है, बट जो डिफ्रैक्ट होके और सेकेंडरी वेवलेट क्रिएट हुआ है उससे मैक्सिमा भी बन सकती है। तो minima कब बनती है? जब path difference N lambda set होता है। और मैक्सिमाज कब बनती हैं, secondary मैक्सिमाज की बात कर रहा हूं मैं, वो कब बनती हैं? जब path difference two N minus one into lambda by two set होता है। ठीक है, तो two N minus one into lambda by two का मीनिंग है कि path difference lambda by two हो सकता है, थ्री लैम्डा बाई टू हो सकता है, फाइव लैम्डा बाई टू हो सकता है, इस तरह से। तो ये जो इंटरफेरेंस में था ना, उसके बिल्कुल अपोजिट है यहाँ पे। Minima के लिए एन लैम्डा पाथ डिफरेंस होता है और secondary मैक्सिमाज के लिए two N minus one into lambda. अब ये कैसे होता है, ऐसा होता क्यों है कि भाई इन दोनों लाइट रेज के बीच का path difference N lambda set होने पे ये minima क्यों फॉर्म करते हैं लास्ट में जाके, तो इसकी थ्योरी अलग है, इसका एक्सप्लेनेशन अलग है। अगर आपको रिक्वायर्ड है, ठीक है, बहुत इंटरेस्ट है आपको, तो प्लीज़ आप कमेंट करें, उस पर भी एक अलग से वीडियो बनाएंगे कि ऐसा क्यों होता है, एन लैम्डा पाथ डिफरेंस होने पे मिनिमाज क्यों फॉर्म होते हैं वहाँ पे, वो अलग चीज़ है। बट आप इसको अच्छे से भाई दिमाग में फिट कर लें। तो देखो ये पाथ डिफरेंस मैंने आपको समझा दिया कि पाथ डिफरेंस एन लैम्डा होता है तो वहाँ पे minima फॉर्म होगी, अदरवाइज वहाँ पे secondary maxima बनेगी। एक तो ये पाथ डिफरेंस मैथमेटिकली हो गया, दूसरा ये पाथ डिफरेंस हम इस जियोमेट्री से भी कैलकुलेट करते हैं। चलो फटाफट, तो ये जो जियोमेट्री अपनी है, इस जियोमेट्री से जैसे ये आपका राइट एंगल ट्रायंगल बन जाता है यहाँ पे, ये आपने नॉर्मल ड्रॉ किया था, ये diffraction एंगल थीटा है, तो बेटा ये एंगल जो है ये भी आपका थीटा ही बनेगा। तो अगर मैं इस पाथ डिफरेंस को कैलकुलेट करता हूँ इस राइट एंगल ट्रायंगल से, तो मैं इसमें साइन थीटा का फॉर्मूला यूज कर लेता हूँ। Sine theta equals to perpendicular upon base. Perpendicular आपका हो जाएगा डेल एक्स यानी कि पाथ डिफरेंस, और बेस, बेस क्या हो जाएगा, बेस हो जाएगा विड्थ ऑफ slit. ये जो slit है, इस slit की जो विड्थ है वो यहाँ पे बेस है, तो वो आपका ए है। तो बेटा जी ये पाथ डिफरेंस डेल एक्स हो गया ए साइन थीटा।
इस जियोमेट्री से ये जो पाथ डिफरेंस कैलकुलेट हुआ है, ये ए साइन थीटा कैलकुलेट हुआ है, जहाँ पे ए क्या है, विड्थ ऑफ slit है और थीटा आपका diffraction एंगल है। और जैसा कि नॉर्मली केसेज में लाइट वेव्स के केसेज में diffraction एंगल कम ही रहता है, so for small angle, for small angle, ठीक है, तो स्मॉल एंगल के केस में sine theta will approximately equals to theta. तो स्मॉल एंगल के केस में क्या लिख दोगे, del x is equals to A theta. ये स्मॉल एंगल के केस में पाथ डिफरेंस आपका किसके इक्वल रहेगा, del x equals to A theta रहेगा, ठीक है। अब यहाँ से ये जो अपनी कंडीशंस हैं, हमने दोनों चीज़ें यहाँ समझ ली हैं कि पाथ डिफरेंस अगर ए थीटा के इक्वल होता है, यहाँ जो अपनी जियोमेट्री है, इस जियोमेट्री से हमने पाथ डिफरेंस कैलकुलेट कर लिया, ए थीटा आ गया। जबकि दूसरी तरफ मैंने आपको बता दिया कि अगर ये path difference n lambda set होता है तो minima फॉर्म करेगा फाइनली वहाँ पे, और अगर ये path difference two n minus one into lambda by two set होता है तो फाइनली वहाँ पे क्या फॉर्म करेगा, मैक्सिमा फॉर्म करेगा भाई। तो इस तरह से diffraction पैटर्न के जो इंपॉर्टेंट मैथमेटिकल फॉर्मूले हैं वो यहाँ पे अब क्रिएट होने जा रहे हैं, उनको आप अच्छे से अपने माइंड में फिट कर लें, ठीक है। तो वो क्या क्रिएट होंगे वो आप फटाफट से अब समझ लें। If, if path difference del x is equals to n lambda, then nth minima, then nth minima will form on screen. अगर path difference n lambda set होता है तो nवें नंबर की minima, अ, फॉर्म होनी है स्क्रीन पे। तो इस कंडीशन में भाई path difference n lambda, hence, hence n lambda is equals to A theta, बिल्कुल ए थीटा, क्योंकि ये जो अपनी slit है, यहाँ पे slit है, slit का जो विड्थ है भाई वो विड्थ अपन ने ए कंसिडर किया हुआ है, और यहाँ से ये ऐसे आपका डिफ्रैक्ट होके ये लाइट रेज निकल रही हैं, सामने कॉन्वेक्स लेंस है, ये स्क्रीन है, ये लाइट रेज जो है ये कॉन्वेक्स लेंस इनको कन्वर्ज करता है लाइट रेज को, उसकी वजह से यहाँ पे minima बनती है कि मैक्सिमा जो भी है। यहाँ पे हम पाथ डिफरेंस देख रहे हैं, यहाँ पे हम पाथ डिफरेंस कौन सा देख रहे हैं, ये अपन ने नॉर्मल ड्रॉ किया है, ये अपना पाथ डिफरेंस डेल एक्स है। तो ये जो पाथ डिफरेंस है जियोमेट्री से क्या आ रहा है अपना, ये diffraction एंगल थीटा है, तो ये इधर एंगल थीटा है, तो डेल एक्स का जो वैल्यू है पाथ डिफरेंस, इसका वैल्यू जियोमेट्री से अपन ने कैलकुलेट किया ए थीटा है। तो अगर ये पाथ डिफरेंस एन लैम्डा होता है तो फिर वहाँ minima बननी है। तो कहने का मतलब ये पाथ डिफरेंस जो ए थीटा है इसको मैंने एन लैम्डा के इक्वल अगर कर दिया तो इसका मीनिंग ये हुआ कि मैंने minima की जो कंडीशन है उसके लिए मैंने फॉर्मूला डिजाइन कर दिया। तो ध्यान दें, सिंगल slit का जो diffraction है उसमें मिनिमाज के लिए, minima की angular width कैलकुलेट करने के लिए जो मैथमेटिकल फॉर्मूला है वो है n lambda equals to A theta. तो देखिए यहाँ पे जो थीटा एंगल है, ये थीटा आपका फॉर्मूला क्या बना, एन लैम्डा अपॉन ए बन गया। ये बेटा जी angular width का फॉर्मूला है जो minima की angular width आपको कैलकुलेट करके प्रोवाइड करेगा।
यानी ये nth नंबर की जो minima है उसकी angular width का फॉर्मूला है। जैसे मान लीजिए आपको angular width कैलकुलेट करनी है फर्स्ट minima के लिए, जो फर्स्ट minima है उसकी angular width आपको कैलकुलेट करनी है for first minima, for first minima. अगर फर्स्ट minima की angular width मैं देखना चाहता हूं, so it will be theta one is equals to lambda upon small a. ये फर्स्ट minima का जो angular width है वो यहाँ पे कैलकुलेट हो जाता है, ठीक है। अगर आप secondary maxima की angular width कैलकुलेट करनी है तो पाथ डिफरेंस आपका रहेगा two n minus one into lambda by two.
अगर आपको
ध्यान दें इस बात पे भाई, ये जो अपना पाथ डिफरेंस है डेल एक्स, अगर ये पाथ डिफरेंस आपका two n minus one into lambda by two set होता है तो फिर वहाँ पे ये जो आपका पॉइंट है इस पॉइंट पे nth नंबर की क्या बनेगी, secondary maxima बनेगी, ठीक है। तो इसका मतलब <clears throat> अगर secondary maxima की मैं बात करता हूँ तो secondary maxima के केस में जो पाथ डिफरेंस ए थीटा है वो ए थीटा किसके इक्वल रहेगा, two n minus one into lambda by two के इक्वल। तो यहाँ से आपके पास में थीटा एन का फॉर्मूला बनता है, theta n is equals to two n minus one into lambda upon two a. तो ये आपके पास angular width का फॉर्मूला है। This is angular width for secondary maxima. ये जो secondary maxima है भाई, secondary maxima के लिए angular width रहेंगी ये, जैसे कि फर्स्ट secondary maxima का angular width कैलकुलेट करना है तो एन का वैल्यू यहाँ पे वन हो जाएगा।